Good afternoon. हम T L C plates prepare कर रहे हैं। ये बनाई है slurry silica gel जी। जी क्यों कहते हैं उसको silica gel जी? जी क्या होता है उसमें? बाइंडर, जिप्सम, जो इसको सिलिका को बाइंड करेगा प्लेट से।
Okay ma'am. Yes ma'am.
Uniform आनी चाहिए, हाँ, बहुत पतली भी नहीं, बहुत मोटी भी नहीं। करते हैं जब हम ना T L C plates, तो कितनी मेथड्स होती हैं उसको प्रिपेयर करने की, कौन कौन सी होती है वो बताना तो भावना।
फर्स्ट मेथड है पोरिंग एंड सेकंड है dipping and third spraying and fourth है स्प्रेडिंग।
हाँ, हम पोरिंग मेथड से कर रहे हैं।
Okay ma'am.
हम जो प्रिपेयर कर रहे हैं यहाँ वो पोरिंग मेथड है। स्प्रेडिंग के लिए तो हमें स्प्रेडर, बहुत अच्छे स्प्रेडर आने लगे हैं, उसमें हम स्प्रेड करते हैं, Slurry को प्लेस करते हैं एप्लीकेटर में और उसके बाद उसको फिर हम मूव करते हैं
Yes ma'am. Okay ma'am.
Plate के ऊपर स्प्रेडर को। भावना,
Yes ma'am.
अब ये रेशियो क्या लिया है, इसमें क्या रेशियो लेते हैं हम जनरली, क्या रेशियो लिया जाता है इनका?
Ma'am one ratio two point five.
sir two point five, ठीक है। अब अच्छी प्रिपेयर कर लिया तुमने यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म Thickness की।
Yes ma'am.
चलो भावना प्लेट करो प्रिपेयर एक पोर करके। हाँ, यूनिफॉर्म थिकनेस होनी चाहिए प्लेट को। हाँ, ऐसे शेक करो बस, बस थोड़ी देर में यूनिफॉर्मली स्प्रेड हो जाएगा ये। फिर इसको ड्राई होने रख देना। यस, हो गया ड्राई होने, एयर ड्राई होने रख दो। फिर जब ये एयर ड्राई हो जाए आधा एक एक घंटे में, फिर उसको ओवन में रख देना ड्राई होने। हाँ हाँ, point five M L Anisaldehyde, fifty M L of glacial acetic acid, and then, then This is our spray reagent ready for use in our atomizer. This is a solvent system, क्योंकि एक सॉल्वेंट नहीं है,
Yes, ma'am.
Ether और हेक्सेन से मिलके बना है तो सिस्टम है। अब उसमें अफिनिटी के हिसाब से इसके कंपोनेंट्स फ्लो करेंगे, जो कि क्रोमेटोग्राफी का प्रिंसिपल है। इसमें से कुछ की जो मिक्सचर एसेंशियल ऑयल में कंपोनेंट्स हैं उसमें कुछ एक की एफिनिटी Silica gel के लिए होगी, वो क्या होंगे, वो एड्सॉर्ब रहेंगे, और कुछ एक की Mobile phase के लिए होगी, वो उसमें आगे मूव करेंगे। फिर हम इनकी कैलकुलेट करेंगे, इनको विजुअलाइज करेंगे Iodine chamber में और Anisaldehyde से स्प्रे करके, और इनकी हम Rf value calculate कर सकते हैं, रिटार्डेशन फैक्टर which is क्या होता है, Rf value कैसे कैलकुलेट करते हैं, जो हमारा सॉल्यूट फ्लो करता है रेशियो उसका किसके साथ, सॉल्वेंट सिस्टम, कितना डिस्टेंस हमारा हर कंपाउंड फ्लो करेगा over distance travelled by the solvent system. Now with the help of a capillary, the sample is being applied at the center of the plate about one centimeter away from the lower edge. This is an essential oil sample prepared in hexane, which has been extracted from one of our plants. Now cover this, let it flow. The plate is now developed and ready for visualization. Keep it to air dry. Plate after air drying is now kept for developing in the iodine chamber, which has been made in a beaker.